कर दोस्तों अक्सर देखा जाता है कि जो कम उम्र के बच्चे होते हैं उनका हमेशा साधी शुदा महिलाई या फिर पुरूस पे दिल आ जाता है अक्सर देखा जाता है कि वह उनके आकरशन पर बहुत जादा फिदा हो जाता है जिससे कि उन्हें लगता है कि वही जीवन में उन्हें चाहिए तो आज जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है क्योंकि ऐसा इसलिए होता है कि जब भी हम किसी से मिलते हैं और उनसे घुला मिलना शुरू करते हैं तो उनकी बातों में या फिर उनके आकर्शन से उनको लुभाना आथान हो जाता है उन्हें ये लगता है कि जीवन में उन्हें जो अब मिला है फेह अपके जाके क्या मिलेगा या नहीं मिलेगा या फिर आगे जाके ऐसा कोई उनका चाहने वाला होगा जो उन्हें अभी पसंद करता है अगर आपके गुरों की कोई ज़्यादा तारिफ कर दे और आप दिखने में अच्छे लगते हो तो आपकी तारिफ करने वाला वैक्ति ज़्यादा अच्छा लगने लगता है आपकी बारे में सोचने वाला वैक्ति आपको ज़्यादा अच्छा लगने लगता है जिसकी वजा से आप ये नहीं देखते कि वह शादी शुदा है या फिर आपसे बड़ा है सिर्फ आप उसकी तरफ आकरशित होते हुए चले जाते हैं जिससे कि आपको जीवन में यह लगता है कि यही वैक्ति है जो मेरी परवा करता है और यही व्यक्ति मेरे जीवर में आना चाहिए फिर चाहें वहे व्यक्ति शादी शुदा हो लेकिन उसके लिए वहे सोचते हैं कि इससे दूसरा नहीं वही व्यक्ति चाहिए तो हमेशा जो बच्चे कम उम्र के होते हैं वहें उन चीजों को नकारत्मक्ता के साथ सकारत्मक्ता को मिक्स करके चलते हैं वहें उसके पीछे क्या चल रहा है ये नहीं चलता उसके मांसिक इस्तित ही इस तरह की हो जाते हैं कि उसे हमेशा वही वेक्ति जादा लुभाने लगता है जो वेक्ति उसके केर करता है और केर करने के साथ साथ उसके उपहार दे या फिर उसके गुणों की तारीफ करे और उसके गुणों के बारे में उसे बताए कि तुम ही ये गुण अच्छा है और तुम ये कारे बहुत अच्छे से कर लेती हो तो उसकी चीजों को बताना उस चीजों को समझना उसकी अनुसार उसे उसकी तरफ आकरशित करता है तो यह सबसे में कारण होता है किसी शादी शुदा की तरफ आपशित होने का मेरी इस वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले